हेलो दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल Education Adda पर हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe करना ना भूलें और हमारे बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक होगा, हम पिछले कुछ दिनों से प्रीवियस ईयर कर रहे हैं। आज हम सोशल स्टडीज़ के कुछ Question Paper क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। कल हमने कुछ क्वेश्चन किए थे, आज हमने जितने बच गए हैं क्वेश्चन वो हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। कल हमारा एक क्वेश्चन था, वो अच्छी तरह से डिस्कस नहीं हो पाया था, तो आज हम उसके अच्छी तरह से डिस्कस कर लेंगे। वो क्वेश्चन था question number 45, which one of the following, sorry, which one of the following statement about water conservation, water conservation is incorrect. हमने ये बताना था कि इसमें से जल संरक्षण की कौन सी ऐसी लाइन है, स्टेटमेंट लिखी हुई है जो गलत है। तो सबसे पहले वाली ऑप्शन थी controlling surface run off is one of the way to conserve water, कि हमने ऊपरी सतह वाला जो पानी होता है उसको, उसको धरती में जाने से रोकना है, कि हमने वा-, वा-, वेस्टेज नहीं करनी है पानी की ज़्यादा। जैसे कि, अ, वाटर कंजर्वेशन के लिए हम दूसरे जो बारिश का पानी होता है उसे भी बचा कर रख लेते हैं, तो वो बात कही हुई इन्होंने। दूसरी ऑप्शन थी स्प्रिंकलर इफेक्टिवली कंट्रोल इवेपोरेशन, जो हम छिड़काव करते हैं पानी का, पानी का बूंदों द्वारा जो फुहारा टाइप लगा होता है उससे अगर हम उसका प्रयोग करेंगे तो हमें पर्याप्त मात्रा में फसलों को पानी भी दे पाएंगे और जो पानी की वेस्टेज होगी वो भी नहीं होगी, जो वो उससे इवेपोरेशन नहीं होगी, तो इसलिए वो पानी बचेगा। और तीसरी ऑप्शन थी water is a non renewable resources, तो ये हम अभी डिस्कस करेंगे रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं। चौथी ऑप्शन थी underground water could be improved with forest and vegetation cover. जो अंडरग्राउंड वाटर है, जो भूमिगत जल है, जो हमारी धरती के नीचे है, जो कि लगातार घटता ही जा रहा है क्योंकि हम वाटर की वेस्टेज बहुत कर रहे हैं, है ना। जो ट्यूबवेल्स होते हैं, खेतों में पानी हम बहुत ही ज़्यादा वो सारा ग्राउंड वाटर से ही देते हैं, नहरों का पानी हम कम देते हैं। तो इसमें जो है ग्राउंड वाटर है वो इम्प्रूव हो सकता है। कैसे? अगर हम फॉरेस्ट, जंगल लगाएंगे, जंगल और वेजिटेशन, ये उसका जो लेवल होगा जो इम्प्रूव हो जाएगा इनकी वजह से, ठीक है, क्योंकि पानी नीचे जा नहीं पाएगा फिर, इसलिए। तो हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। वैसे इस 45 क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा option number C, water is a non renewable resources. इन्होंने वही तो पूछा है कि इनकरेक्ट कौन सा है इसमें से, इसमें से गलत कौन सा है। तो बाकी के जो तीन ऑप्शनें थी ए, बी एंड डी, ये तीनों तो सही हैं, बाकी जो ऑप्शन नंबर सी था वो थी गलत, इसलिए इसका जो आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए इसे डिस्कस कर लेते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी कौन सी होती है और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी कौन सी होती है। कल भी मैंने वैसे बताया था कि जो वाटर है, वाटर। हाइड्रो पावर एनर्जी है ना, ये पानी वाली एनर्जी है, तो ये है, ये कभी ख़त्म नहीं होगी, है ना। जैसे कि पानी है, ये अगर ख़त्म भी हो जाए तो ये कुछ टाइम बाद आ जाएगा। अगर नदियाँ सूख गई हैं तो कुछ टाइम बाद वो बारिश होगी, फिर से नदियाँ बन जाएंगी। पर जैसे कि फॉसिल फ्यूल्स है, बालन है या कोई भी कोयला है या नेचुरल गैस है जो हमारे घरों में आती है, एलपीजी, या न्यूक्लियर है या कोल या एनर्जी, तो ये सारी एनर्जी हैं, ये ख़त्म होने के बाद इन्हें बहुत ही हज़ारों साल लग जाते हैं, हज़ारों लाखों साल लग जाते हैं, लाखों साल लग जाएंगे इनको दोबारा वापस आने में। पर वही बात अगर हम रीन्यूएबल एनर्जी की करें, अगर सनलाइट की, सनलाइट का अगर प्रयोग हमने करना है, थर्मल एनर्जी में करना है, हमने हमने थर्मल प्लांट में अगर हमने सोलर एनर्जी का यूज़ करना है, है ना, तो ये एनर्जी ख़त्म नहीं होगी एक हिसाब से भी। अगर रात अभी सवेरे सवेरे तो चलो धूप निकली होगी, पर शाम को रात में नहीं निकलेगी, पर सवेरे फिर से निकल जाएगी। ऐसा तो नहीं है कि सारा दिन ही धूप ना निकले। इसलिए हम इस एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं कुकिंग में या घर की लाइटों में भी यूज़ कर सकते हैं अगर हमने थर्मल लगाया हुआ है तो, थर्मल पावर प्लांट लगाया हुआ है तो। बायोमास एनर्जी को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, विंड एनर्जी को भी यूज़ किया जा सकता है, जियो थर्मल जो धरती से हम एनर्जी का प्रयोग करेंगे, ये सारी एनर्जीज को हम एनर्जीज को प्रयोग कर सकते हैं, वो भी बना ख़त्म किए। पर नॉन रिन्यूएबल एनर्जी वो होती हैं जो ख़त्म हो जाती हैं एक टाइम पर आकर, पर रिन्यूएबल एनर्जी ख़त्म नहीं होती। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर था वो था ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि वाटर कंजर्वेशन की ये ये बात एकदम गलत लिखी हुई है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। वैसे हम कल हमने ट्वेंटी क्वेश्चन किए थे, आज हम नेक्स्ट करेंगे कुछ क्वेश्चन जितने भी बच गए हैं। First question is a system of structure and practice in which man, कौन सी बात कही है, man dominates, oppress and exploit womens is called. भी वो सिस्टम का नाम क्या है, उस रचना का नाम बताना है जिसमें अभ्यास किया जाता है, प्रैक्टिस की जाती है। क्या की जाती है प्रैक्टिस? जिसमें पुरुषों पुरुष हावी होते हैं, जिसमें पुरुष डोमिनेट करते हैं और महिलाओं पर अत्याचार करते हैं। इस इस सोसाइटी को हम क्या कहते हैं? मोनार्की, मोनार्की कहते हैं या पेट्रियार्की कहते हैं, हायरार्की या फासिज्म, फांसीवाद। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा पेट्रियार्की, पितृ समाज, पितृ सत्ता। इसमें वो मैन को, जो पुरुष हैं उनको सर्वोत्तम माना जाता है, उन्हें सुपीरियर माना जाता है, उच्च कोटि का माना जाता है कि वो वुमेन्स पर अत्याचार कर सकते हैं और वो डोमिनेट करेंगे। पुरुष प्रधान समाज भी कह देते हैं, जो कि बात बिल्कुल गलत है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी, पितृ सत्ता। तो चलिए चलते हैं question number twenty two. Which of the following Which of the following statement about prashastis is an incorrect statement. Prashastis के बारे में हमने वो बताना है, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो गलत है। Usually the kings themselves wrote them, king खुद लिखते थे क्या इसको? Option number B, they are valuable sources of history period in which they belong, कि ये बहुत ही वैल्यूएबल है उस अवधि के इतिहास में, यह बहुत ही मूल्यवान स्रोत है जिससे वे संबंधित हैं। Option number C, the achievement of rulers और किंग्स आर डिस्क्राइब्ड इन प्रशस्तिज। तो इन्होंने कहा कि जो अचीवमेंट थी, जो शासकों ने उपलब्धियां प्राप्त की थी, वो उनकी जो उपलब्धियां थी राजाओं की, वो इन प्रशस्ति में लिखी जाती थी। तो चलिए देखते हैं option number D, they were written by scholars, poet, learned people for the purpose of praising the kings and earning their patronage. तो इन्होंने क्या बात कही है कि वे राजाओं की प्रशंसा करने और उनके संरक्षण अर्जित करने के उद्देश्य से विद्वानों, कवियों द्वारा लिखे जाते थे। तो इसमें बात, ये जो प्रशस्ति थी ये आमतौर पर राजा की प्रशंसा में लिखी जाती थी, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर बी है, तो ये बात इन्होंने कौन सी बात पूछी है, इन्होंने पूछा है कि इनमें से गलत स्टेटमेंट कौन सी है। तो जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही है, क्योंकि इसे राजा नहीं लिखते थे। राजा के दरबार में जो कवि हुआ करते थे या वो किसी से भी लिखवाया करते थे, पर ये वो खुद नहीं लिखते थे, राजा नहीं लिखते थे ये प्रशस्ति। अपनी प्रशंसा में वो दूसरों से लिखवाते थे या दूसरे अपने आप लिखते थे। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, जो आमतौर पर राजा उन्हें खुद लिखते थे, ये नहीं लिखते थे, वो नहीं लिखते थे। आपने बाकी तीनों ऑप्शनों को भी बहुत ध्यान से रखना है। अगर पेपर में क्वेश्चन ये ना आया तो इसे, इससे संबंधित तो क्वेश्चन आ ही सकता है, पर इसलिए आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। ये बहुत ही वैल्यूएबल सोर्स हैं, ठीक है, मूल्यवान स्रोत हैं जिसमें, जिससे इतिहास का हमें पता लगता है। और इसमें अचीवमेंट ऑफ रूलर्स की, इसमें राजाओं की उपलब्धियों के बारे में भी लिखा जाता था। राजा ने क्या बनवाया, क्या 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 किया, लोगों के लिए क्या क्या किया, लोगों का मसीहा बने, कैसे बने, सारा कुछ राजा की प्रशंसा में लिखा जाता था। और इसमें एक और बात थी, इसमें ज़्यादातर राजा की अच्छी बातें लिखी जाती थी, बुरी बातें नहीं लिखी जाती थी। They were written by scholars, poet, learned people और the purpose of praising the kings and earning their patronage. ठीक है, तो चलिए चलते हैं question number 23। Which of the following statement is not objective of social advertising. इनमें से कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो कि ऑब्जेक्टिव नहीं है सोशल एडवर्टाइजिंग का? सामाजिक विज्ञापन, विज्ञापन तो आपको पता ही है, हम कितने भी टेलीविज़न पर, मोबाइल पर, यूट्यूब पर कितने सारे विज्ञापन देखते हैं, है ना। तो वो विज्ञापन है, सोशल एडवर्टाइजिंग का विज्ञापन नहीं है, इनका उद्देश्य नहीं है। To advertise products on social networking sites for personal commercial value, व्यक्तिगत वाणिज्यिक मूल्य के लिए सोशल नेटवर्किंग साइटों पर उत्पादों का विज्ञापन करना। To motivate members of the public to engage in voluntary social activity, स्वैच्छिक सामाजिक गतिविधियों में संलग्न होने के लिए जनता के सदस्यों को प्रेरित करना। Option number third, to change attitude mindset as possible influence people. तो हाँ, ये बात भी सही है, जो हमारी जो होती है एडवर्टाइजिंग होती है, विज्ञापन होते हैं, वो हमें इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभावित करते हैं, हमारे एटीट्यूड को, माइंडसेट को चेंज कर देते हैं। जो चीज़ हमें बुरी लगती है वो अच्छी चीज़ें लगने लग जाती हैं। अगर हमें विज्ञापन सही ढंग से दिखाए जाएँ तो हमें बुरी चीज़ें भी अच्छी लगने लग जाती हैं। Option number D, to target social networks and social groups. हाँ, ये बात भी सही है, जो विज्ञापन दिखाए जाते हैं वो आम लोगों को या सामूहिक सामाजिक समूह को प्रभावित करने के लिए, उनको टारगेट करने के लिए कि वो हमारे उत्पादनों को खरीदें, हमारे जो उत्पादन हमने किया है, हमारा जो ब्रांड है, हमारा जो प्रोडक्ट है, उसे लोग खरीदें। तो गलत चीज़ों को इतने अच्छे ढंग से प्रेरित प्रेरित करते हैं कि जो भोले भाले लोग हैं वो सामानों को खरीदना शुरू कर दें। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ये पर्सनल कमर्शियल वैल्यू के लिए नहीं होती। इसमें जो बाकी तीनों बातें कही हैं ये इन्होंने सही कही हैं, ये ऑब्जेक्टिव होती हैं, बट इसकी जो ऑप्शन नंबर ए है ये इसकी उद्देश्य नहीं है। तो चलिए चलते हैं question number twenty four. Which development which development facilitated the debates discussion about social custom and practices on a wider scale during the nineteenth century. इनमें से ऐसी कौन सी 19वीं शताब्दी के दौरान व्यापक पैमाने पर सामाजिक रीति रिवाजों और प्रथाओं के बारे में बहस और चर्चा को सुविधाजनक बनाया? इनमें से कौन सा ऐसा था डिवाइस था, या फिर हम ये कह सकते हैं कि इनमें से कौन सी ऐसी चीज़ थी जिन्होंने डिबेट्स एंड डिस्कशन को और सोशल कस्टम प्रैक्टिस को वाइडर स्केल पर फैलाया? तो हम इसका देखते हैं, मूवीज़ ने फैलाया, रेडियोस, मैगजीन्स या थिएटर। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा मैगजीन्स। मैगजीन्स की मदद से ही 19वीं शताब्दी के दौरान व्यापक पैमाने पर सामाजिक रीति रिवाजों और प्रथाओं के बारे में बहस और चर्चाएं की सुविधाजनक बनाया गया। Question number twenty five, which of the Mahajanapada were fortified because most of the Mahajanapadas were fortified because Mahajanapada को अधिकांश किले बंद थे क्योंकि, क्यों किले बंद थे चलिए देखते हैं। द रूलर्स वर स्केयर्ड, क्या था, उन्हें डर था, for attack attack and wanted to ensure they were protected. क्या वे शासक हमले से डर गए थे, वो सुनिश्चित करना चाहते थे कि उनका रक्षा की जाए, उनकी रक्षा की जाए। Option number B, they were symbols of their rich warriors tradition. वो दिखाना चाहते थे या फिर उनके समृद्ध युद्ध परंपरा के प्रतीक था कि हाँ हम अमीर हैं इसलिए हम ये बनवा रहे हैं, फोर्टिफाइड करवा रहे हैं। Option number C, of availability of wood, bricks, stones in this area, कि उनके क्षेत्रों में लकड़ी, ईंटें, पत्थरों की उपलब्धता होती थी इसलिए वो फोर्टिफाइड करवा लेते थे। और option number D, they reflected their wealth and power. उन्होंने अपनी धन और शक्ति का प्रतिबंधित किया कि उन्होंने अपनी पावर्स को, वेल्थ को, जो भी उनके उनका धन था, अपनी शक्ति को दिखाने के लिए वो किलेबंदी किया करते थे। आपको पता है ना किलेबंदी किया करते थे जो पहले के राजा होते थे अपने वहाँ के राज्य को। तो अभी देखते हैं इसका क्या उत्तर होगा। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा the ruler were scared of attacks and wanted to ensure they were protected. इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि वो ज़्यादातर इसको इसलिए करते थे, अपने किलेबंदी इसलिए किया करते थे कि उनको दूसरे राज्यों से कोई हमला ना कर सके, कि उनकी सेना पहले से ही तैयार रहे और वहाँ पर ऊंची ऊंची दीवारें लगी होती थी जिस पे ये जो इस वहाँ पर कोई हमला ना कर पाए। तो ये अपनी कुछ ऐसे राजा भी थे जो अपनी अमीरी को, अपने धन को, पावर को दिखाना चाहते थे, बट ये बस प्रोबेबल है, संभाव संभावित बात है, पर इसका जो असली असली और सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए। चलिए चलते हैं question number twenty six. Around thirty nine hundred year ago the earliest cities Harappa and Mohenjodaro begins to come an end because of various reason. Which of the following is not one of those reason. इनमें से कहा है कि उनतालीस सौ साल पहले जो हमारी इस ये थी, ये शहर थे हड़प्पा और मोहन मोहनजोदड़ो, ये कैसे ख़त्म हो गए, इनका खात्मा कैसे हो गया, इनका पतन कैसे हो गया, तो हमने यही बताना है कैसे हो गया। Grazing of green cover by herds of cattle destroyed the soil cover, कि मवेशियों का जो झुंड था, जो जानवर थे, उन्होंने जो घास थी वहाँ को, जो चराई वाली थी, चारा था, वो सारा खा लिया और उससे उसका जो मिट्टी का आवरण था, जो मिट्टी की उपजाऊ शक्ति थी, सारी ख़त्म हो गई। Option number B, rivers dry up leading to the end of the cities, जो वहाँ की रिवर्स थी वो सूख गई, ठीक है, जिस जिसका जो जिस जिसके कारण शहर का पतन हो गया। There were internal rivalry and warfare between cities, कि जो शहरों के बीच में आंतरिक प्रतिद्वंदिता और युद्ध था, कि शहरों के अंदर भी युद्ध बहुत चलता रहता था, दूसरे दूसरे शहरों से या दूसरे राज्यों से हमला हुआ, जैसे कि आर्यंस, ये भी संभावना जताई जाती है कि आर्यंस ने शायद उन पर हमला किया था, जिससे कारण उनका पतन हो गया था। Deforestation and floods brought in destruction, वनों की कटाई और बाढ़ विनाश में कोई में लाया गया। ये भी संभावना है कि वहाँ पर शायद बाढ़ आ गई होगी या फिर वहाँ का जो था फॉरेस्टेशन, डी डिफॉरेस्टेशन, सारे जंगल काटे गए होंगे जिसके कारण बाढ़ आ गई होगी, ऐसी बातें भी कही जाती हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा grazing of grazing of green cover by herds and cattle destroyed by the soil cover. उसका जो सही उत्तर होगा option number A, option number A. ये बात का जिक्र कहीं नहीं किया गया हमारी किताबों में, तो उसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए चलते हैं हम अपने आगे वाले क्वेश्चन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इंडस्ट्री सेटअप इंडस्ट्रीज when, जो उद्योगपति होते हैं वो उद्योग स्थापित करते हैं, कहाँ स्थापित करेंगे उद्योग? चलिए मैं आपको पहले ये क्वेश्चन समझा देता हूँ।
जो उद्योगपति होगा, इंडस्ट्रियलिस्ट होगा, वो अपने जो फैक्ट्रीज होंगी वो कहाँ स्थापित करेगा? पहले वो देखेगा कि जहाँ मैं फैक्ट्री स्थापित कर रहा हूँ कि वहाँ पर अच्छे मार्केट्स तो हैं, जिसके कारण अगर वो अपना माल होगा जो भी उनका जो प्रोडक्ट होगा, उनके जो गुड्स होंगे मैन्युफैक्चर्ड होंगे, वो जल्दी से जल्दी बेचे जा सकें, उनको कच्चा माल भी मिल सके, वहाँ पर खेत, वहाँ पर कच्चे माल की उपलब्धता होनी चाहिए, वहाँ पर पानी की सुविधा होनी चाहिए, वाटर की सुविधा, वहाँ पर पावर सप्लाई होनी चाहिए, जिसके कारण उनको उनको वहाँ पर कोई समस्या ना आए, पावर कट ना हो, है ना, पावर की सप्लाई होनी चाहिए। और वहाँ पर मिनरल्स और और कच्चा माल और दूसरा आयरन ओर्स भी उनको मिलना चाहिए, है ना। और क्या होनी चाहिए, गवर्नमेंट की जो नीतियाँ हैं उनके फेवर में होनी चाहिए। गवर्नमेंट की नीतियाँ, अगर गवर्नमेंट उनको सब्सिडी देगी, अगर उनको पैसे थोड़े बहुत देगी, उनकी हेल्प करेगी, तो वहाँ पर ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर प्राइवेट या फिर इंडस्ट्रियलिस्ट कोई भी होगा वहाँ पर फैक्ट्री खोलने के लिए राज़ी हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसका कौन सा उत्तर हो सकता है। अब मेरे को लगता है आप जितना मैंने आपको बताया वो सब बातें सुनने के बाद आपको ये क्वेश्चन अपने आप सॉल्व कर लेंगे। तो first option, town can be developed, जिससे गाँव का विकास हो सके, शहरों का विकास किया जा सके। Incentive provide by the government to reduce their profits, सरकार द्वारा प्रदान किए गए प्रोत्साहन उनके लाभ को कम करते हैं। They can develop their own native place places, वो अपने मूल स्थानों को नष्ट कर सकते हैं। They find favourable government policies. ठीक है, तो जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, वह सरकार के अनुकूल नीतियाँ पाते हैं। अगर सरकार की नीतियाँ उनके अनुकूल हैं, उनको इंडस्ट्रीज बनाने के लिए अगर अनुकूल हैं, तो वह ज़रूर वहाँ पर अपनी फैक्ट्रीज खोलेंगे। चलिए चलते हैं question number next twenty eight, match the following and pick up the correct option. इसमें से हमने बताना है मैच द फॉलोइंग, ये सॉल्व करना है। एग्रीकल्चर, ये agriculture, horticulture, pisciculture and viticulture. तो चलिए हम एलिमिनेशन मेथड से कर लेंगे। जैसे कि एग्रीकल्चर, अगर आपको ये तीनों नहीं भी आते होंगे तो पहले हम एग्रीकल्चर का देखेंगे। एग्रीकल्चर का क्या होगा, ग्रोइंग क्रॉप्स एंड फार्मिंग। तो अब ऑप्शंस में देखेंगे कि ए का सेकंड, ए का क्या होना चाहिए, सेकंड। देखिए एक तो यहाँ पर है बी सही लग रहा है, अभी डी सही लग रहा है, बाकी के ए और सी गलत हो जाएंगे। उसके बाद देखते हैं हॉर्टिकल्चर क्या होता है। हॉर्टिकल्चर होता है growing flowers, fruits and vegetables, B का थर्ड। चलिए देखते हैं नीचे, हाँ ये देखिए ऑप्शन नंबर डी में आ रहा है ए का सेकंड, बी का थर्ड एंड पीसी कल्चर क्या होता है? पीसी कल्चर होता है ब्रीडिंग ऑफ फिश, ठीक है। सी का देखिए यहाँ पर है फोर्थ, और विटीकल्चर क्या होता है? कल्टीवेशन ऑफ ग्रेप्स। तो देखिए विटीकल्चर का यहाँ पर है कल्टीवेशन ऑफ ग्रेप्स, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए मैं आपको फिर बता देता हूँ। एग्रीकल्चर क्या होता है? ग्रोइंग क्रॉप्स एंड फार्मिंग। खेती बाड़ी क्या होता है? फसलें उगाना और खेती बाड़ी करना। हॉर्टिकल्चर क्या होता है? बागबानी क्या होती है? Growing flowers and fruits and vegetables, फूल का फूल उगाना, फल उगाना और सब्जियां उगाना, ये क्या होता है? बागबानी होती है, जिसे इंग्लिश में हॉर्टिकल्चर कहते हैं। पिसीकल्चर क्या होता है? मछ-, मछली पालन, मत्स्य पालन, मछली का उत्पादन करना क्या होता है? Breeding of fish, pisciculture. Viticulture क्या होता है? कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप ग्रेप्स, अंगूरों की खेती करना क्या होता है? Cultivation of grapes is viticulture. ये सारी प्राइमरी एक्टिविटीज़ हैं, कल हमने की भी थी प्राइमरी एक्टिविटीज़, प्राथमिक क्रियाएं, प्राइमरी, प्राइमरी एक्टिविटीज़। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पर। Social reformers like Raja Ram Mohan Roy, Raja Ram Mohan Roy use the following strategy to campaign about the prevailing social injustice. Example sati against women. सती प्रथा पता है ना आपको, अगर उनके पति की मृत्यु हो जाती थी तो उनको भी साथ में आग में जला दिया जाता था, जो वुमेन्स होती थी उस ट-, उस समय के सम, उस समय में। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा उत्तर सही है। Option number A, the used a verse और a sentence which is in the ancient sacred text to prove their stand. वो ऐसी वर्स यूज़ किया करते थे, श्लोक या श्लोक को वाक्यों में यूज़ किया करते थे जिनसे प्राचीन पवित्र ग्रंथों में अपना पक्ष साबित करने के लिए वो मजबूती बना सकें। Option number B, they took the help of popular nationalist leader. वो कुछ जो, अ, राष्ट्रीय राष्ट्रवादी नेताओं की मदद लेते थे। They took the help of popular social milieu. उन्होंने लोकप्रिय सोशल में, शायद थोड़ा सा हो गई मिस्टेक है यहाँ पर, वो उनकी मदद लिया करते थे। They use the influence of government, वो सरकार की मदद लिया करते थे। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। एक श्लोक या वाक्य का प्रयोग किया जाता था जो प्राचीन पवित्र ग्रंथों में अपना पक्ष साबित करने के लिए होते थे। वो उनसे लोगों को ये दिखाते थे, उस समय के लोग थे जो वो धार्मिक बातों में ज़्यादा विश्वास करते थे। वो उन्होंने ये प्रथा बनाई हुई थी, इसका कोई, कोई स्ट्रॉन्ग बेसिस नहीं था, ऐसी बना दी थी उन्होंने। तो वो धर्म, अपनी धार्मिक बातों को ही आगे लेकर आते थे कि दिखाते थे कि ये देखो यहाँ पर अच्छी बात लिखी हुई है, इसलिए ये सती प्रथा गलत है। तो इस तरह से राजा राम मोहन राय अपनी श्लोक अपने ग्रंथों में से, पवित्र ग्रंथों में से श्लोक दिखाते थे जिससे कि लोग उनकी बातों को मान सकें।
Question number 30, in Bengal temples and other religious structure were often built by individual और groups who were becoming powerful in order to. Bengal में मंदिरों और अन्य धार्मिक संरचनाओं का निर्माण अक्सर ऐसे व्यक्तियों, व्यक्तियों या समूहों द्वारा किया जाता था जो क्रम शक्तिशाली होते जा रहे थे। Option number add value to their surroundings, demonstrate their power, proclaim their piety and gain followers, ensure that they did good karma, demonstrate a marvel of architecture their society. तो उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते थे, अपनी धर्मनिष्ठा की घोषणा करते थे और अपने अनुयायियों को प्राप्त करते थे, ये बात थी। इसीलिए धार्मिक अन्य धार्मिक संरचनाओं का निर्माण बहुत ही तेजी से किया जा रहा था। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए चलते हैं question number 31। Which one of the following statement explains the essence of mixture, mixed economy? निम्नलिखित कथन में से मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिश्रित अर्थव्यवस्था का सार बताना है। मिश्रित अर्थव्यवस्था की बात इसमें कौन सी बात से पता चलता है? Both public and private, both public and private sector share the profit generated in the economy equally. ठीक है, इसमें क्या बात कही है कि जो निजी क्षेत्र होंगे और जो सरकारी क्षेत्र होंगे ये दोनों जो भी प्रॉफिट कमाएंगे इक्वली बांट लेंगे। Both the centre and state government have a say in the legislation controlling the economy of the country. Both the states and center divide responsibility toward economic development. Both the public and private sector play a significant role in increasing the production and generation of jobs. तो उसका जो पहला ऑप्शन है वो तो हो जाएगा गलत, क्योंकि ऐसी कोई बात नहीं कही होती कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर का जितना प्रॉफिट होगा दोनों एक साथ बांटेंगे। अगर यहाँ पर सरकारी कंपनियों को घाटा हो रहा है और प्राइवेट कंपनी जैसे कि मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस जियो, अगर वो इतना ज़्यादा प्रॉफिट कमा रही है तो वो अपना प्रॉफिट सरकारी कंपनियों के साथ क्यों बांटेगी? हालांकि वो बात अलग है कि उसे बहुत ज़्यादा अपनी इनकम को टैक्स के रूप में देना पड़ेगा, पर वो अपनी इनकम क्यों देगी सरकार को? तो इसलिए ये बात तो बिल्कुल गलत हो जाएगी। Both the central and state government have say in the legislation controlling the economy of the country, ये भी बात गलत हो, गलत हो जाएगी। केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के देश में अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करने वाले कानून का, का कहना है, ये गलत हो जाएगा। दोनों राज्य और केंद्र आर्थिक विकास के प्रति जिम्मेवारी को विभाजित करते हैं, नहीं, ये भी गलत है। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, कि दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं जनरेशन ऑफ जॉब्स, रोजगार निर्माण में और उत्पादन करने में, दोनों की बहुत बड़ी भूमिका है। तो चलिए चलते हैं question number 32। Ocean water keeps moving continuously unlike the calm water of ponds and lakes. Which one of the following categories is not one of the movement of water? इसमें से हमने बताना है कि कौन सा पानी की गति में नहीं आता। ठीक है, महासागर का पानी कहते हैं लगातार बढ़ता रहता है। ज्वार, ज्वार पता है आपको क्या होता है? टाइड्स। क्या टाइड्स का आंसर है? नहीं। करंट्स, वेव्स या वाटर साइकिल। करंट क्या होती हैं? ये भी लहरें ही होती हैं, वेव्स भी ये जो होती हैं इनमें से कौन सा है जो हमें बताता है कि मूवमेंट ऑफ वाटर का आ, नहीं है, एग्जाम्पल नहीं है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा वाटर साइकिल, वाटर साइकिल, ठीक है। टाइड्स क्या होता है? जब हमारे समुद्र तल का तल का स्तर बढ़ता है, जैसे कि जब भी अगर चाँद या सूरज निकलता है तो उसकी उस उनमें गुरुत्वाकर्षण बल होता है, और वो गुरुत्वाकर्षण बल हमारे पानी का जो समुद्रों का महासागरों का पानी ऊपर या ऊपर या नीचे को पुश करता है, तो उसको क्या कहते हैं हम? टाइड्स कहते हैं, ठीक है, ज्वार भाटा हिंदी में कहते हैं उसे। Question number thirty three, which one of the following can not be said about our planet earth. इसमें से ऐसी कौन सी बात है जो हमारे अर्थ के बारे में नहीं कही जा सकती? निम्नलिखित में से कौन सा हमारे ग्रह पृथ्वी के बारे में नहीं कहा जा सकता? तो देखते हैं। It has a bulge in the middle, ये इसके बीच में एक उभार है, हमारी जो पृथ्वी है उसके बीच में उभार है थोड़ा सा ना, यहाँ पर, यहाँ पर उभार है थोड़ा सा। It is called the blue planet, हाँ ब्लू प्लेनेट तो कहा जाता है, ये तो हमने बहुत ही छोटी क्लासों में भी सुना होगा। It is a perfect sphere, ये एक संपूर्ण क्षेत्र है, ये पूरा गोला है अच्छी तरह से, ये पूरा स्फेयर एकदम गोला है, पूरा गोल है पूरी। It is a slightly flatten at the poles, ये ध्रुवों पर ये थोड़ी सी चपटी है। चलिए देखते हैं, डिस्कस करते हैं। ये बल्ग है इन द, ये तो हमें पता है, हाँ यहाँ पे थोड़ी सी बल्ग है। ये ब्लू प्लेनेट भी है क्योंकि यहाँ पर सेवेंटी वन परसेंट तो पानी है, ठीक है, वाटर है, और ट्वेंटी नाइन परसेंट लैंड है। तो फिर ब्लू प्लेनेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि अंतरिक्ष से देखने से हमारी धरती नीली दिखाई पड़ती है। It is slightly flatten at the poles, हाँ ये बात भी सही है कि यहाँ पर थोड़ी सी चपटी है हमारी धरती, इस साइड से ना हमारी पृथ्वी यहाँ से थोड़ी सी चपटी है, और ये परफेक्ट स्फेयर नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ये परफेक्ट स्फेयर नहीं है। तो चलिए चलते हैं question number thirty four, which one of the following is not a source material writing oral history. निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक मौखिक इतिहास लिखने के लिए स्रोत सामग्री नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा, चलिए देखते हैं। The memories of a person who migrated to Pakistan from India at a time of partition. वह ऐसी बातें उनकी यादों जो लोग जो लोग पाकिस्तान से, भारत से पाकिस्तान जब हमारा विभाजन हुआ था उस टाइम जो वहाँ पर चले गए थे, माइग्रेट हो गए थे, उनका वो वो उनकी बातें जो उन्होंने याद की हुई हैं, उनकी बातें क्या हैं, सोर्स हैं ओरल सोर्स का, तो उनकी वो यादों की बात कर रहा है ना, यादें। तो उन्होंने क्या लिखा है, राइटिंग। तो ये कोई आंसर तो पहले ऑप्शन तो पहले एलिमिनेट हो जाएगी, है ना। इन्होंने क्या बात की है, राइटिंग, ओरल हिस्ट्री, ठीक है। इन्होंने कहा है नो, तो ये तो होगी ना, तो इसलिए ऑप्शन के हिसाब से ये गलत हो जाएगा। A scholar talking about school education system, चलिए ये अभी डिस्कस करते हैं। Option number C, the anecdotes of a person who participated in the Quit India movement. आपको पता है ना क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़, छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1942 में, जब गांधी जी ने नारा दिया था करो या मरो का, डू और डाई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आपका इसका इससे भी क्वेश्चन बन सकता है कि डू और डाई का नारा किसने दिया था, ये आंदोलन कब आया था, ठीक है। तो इसका जो ये ऑप्शन भी नहीं होगी। A British soldier oral account of sepoy mutiny, कि एक ब्रिटिश सैनिक का मौखिक खाता। ये सभी जो अभी मैंने तीनों ऑप्शन बताई हैं ये सारी ऑरल हिस्ट्री लिखने के लिए सही स्रोत हैं। इन्होंने क्या पूछा था? Not source material for a writing oral history. जिसका जो सही होगा उत्तर होगा scholar talking about today's education system. आज की शिक्षा प्रणाली के बारे में बात करने वाला एक विद्वान, आज की वो तो आज की बात कर रहा है तो वो कैसे हो सकता है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा option number B, B is the right answer. चलिए चलते हैं question number 35। Through India choose universal adult franchise after becoming independent. This was the withheld in the many other sovereign countries on the basis of certain criteria. Which of the gender, which of the following was not one of the criteria? इनमें हमने कल भी यूनिवर्सल सफराज की बात की थी ना, जिसमें महिलाओं को, पुरुषों को, सभी को एक समान अधिकार दिया गया है कि हम किसी को भी वोट दे सकते हैं। तो इसका जो सही उत्तर था इसका हम देखते हैं। इन्होंने क्या बात की है कि भारत, भारत को जब ये सर्व सार्वभौमिक वयस्क अधिकार का मिल गया था, फिर भी अन्य मानदंडों के आधार पर कई अन्य संप्रभु दोष देशों में से रोक दिया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा मापदंड नहीं है? तो रिलीजन, एजुकेशन, प्रॉपर्टी या जेंडर। तो उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रिलीजन। रिलीजन को नहीं रखा गया था, बाकी सभी थे। उन्होंने जैसे कि पहले 1944 से कई यूरोपीय देशों में वहाँ पर महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं था, फिर धीरे धीरे उनको अधिकार सभी को दिया गया। पहले जैसे कि अमीर वर्ग के लोगों को ही वोट देने का अधिकार था, है ना। तो ये सारी बातों को ध्यान में रखा गया था। तो इसमें जो नहीं रखा गया था वो था रिलीजन, ठीक है, जो उनके पैमाने में शामिल नहीं था, धर्म, ठीक है। चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 36, which one of the following is not a feature of lithosphere. अभी मैंने एक लिथोस्फेयर के बारे में थोड़ा सा बताया था, चलिए हम देखते हैं अभी। Mineral wealth is found in the sphere, इस गोले में खनिज संपदा पाई जाती है। Mountains, plateaus and valleys from a part of lithosphere, पर्वत, पठार और घाटियाँ लिथोस्फेयर का एक हिस्सा है। 97% of the earth water lies in the lithosphere, इसका जो 97% पानी है स्थलमंडल में स्थित है, या landforms are human human floors also, कि लैंडफॉर्म मानव तल है, लैंडफॉर्म्स हैं वो भी ह्यूमन फ्लोर ही है। उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
ऑप्शन नंबर सी। अभी मैंने क्या बताया था कि यहाँ पर लगभग सत्तर, वैसे तो सेवेंटी वन है, पर हम राउंड फिगर में देखें तो यहाँ पर सत्तर प्रतिशत क्या है, वाटर, सत्तर प्रतिशत वाटर है, और लैंड कितनी है, थर्टी प्रतिशत। राउंड फिगर की बात कर रहा हूँ मैं, थर्टी प्रतिशत क्या है, वाटर है। तो इसका जो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए चलते हैं question number thirty seven, which of the following statement about the title of NCERT history text book our past as expressed by the author is not correct. इनमें से ऐसी कौन सी बात है जो कि हमारे अतीत, हमारे अतीत किताब है ना, एनसीईआरटी की किताब है इतिहास की, तो इसमें से ऐसी कौन सी बात कही गई है ऑथर्स द्वारा जो सही नहीं है। It try to bring our contribution of various groups or community like farmers and artisans. It emphasizes the notion that India does not have just one part but many parts. It about the past of neighboring countries. It does not talk about the, uh, times of kings and queens only. तो उसका जो सही उत्तर होगा, तो जो उसका पहला उत्तर है वो तो हो जाएगा गलत, क्योंकि इन्होंने कहा है कि नॉट, ठीक है, बट ये इसका, ये इस बात को ध्यान में रखा हुआ है ऑथर्स ने जिन्होंने अवर पास्ट किताब लिखी है। उसका जो दूसरा ऑप्शन है कि हाँ इसका सिर्फ एक पास्ट नहीं है, बहुत बहुत सारे पास्ट हैं, इसलिए ये इन्होंने यूज़ किया, ये भी सही बात है। इसका जो तीसरा ऑप्शन है it is about the past of neighbouring countries, ये बात गलत है, ये नहीं होगा इसका आंसर, ठीक है। वैसे सही है बट यहाँ पर नॉट लगा है, नॉट लगा है ना यहाँ पर, तो इस, उस हिसाब से इसका जो सही उत्तर बना वो बना C. It does not talk about the times of kings and queen only, हाँ ये भी सही है, ये केवल राजा और रानियों के बारे की बात नहीं करता, सभी की बात करता है, तो ये भी इसका ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी, सी पर टिक कर लीजिए आप। तो चलिए चलते हैं question number thirty eight. Most people during the nineteenth century felt education will have a corrupting influence on women. Which of the following brings out the contextual meaning of the corrupting in the above sentence? अधिकांश लोगों ने उन्नीस, उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान महसूस किया कि शिक्षा का महिलाओं पर भ्रष्ट प्रभाव पड़ेगा। उपरोक्त वाक्यों में निम्नलिखित में से कौन सा भ्रम भ्रष्ट के संदर्भ का अर्थ बताया है? देखते हैं। The power the gain through education would take them away from their traditional roles, they would become impure, womens were more corrupt than man, it would bring them more money. तो इन्होंने क्या बात कही है, इन्होंने कहा है कि उन्नीसवीं शताब्दी में जो बहुत सारे लोग थे वो क्या फील करते थे एजुकेशन के बारे में, अगर शिक्षा, शिक्षा है वो जो वुमेन्स हैं उन पर क्या प्रभाव, क्या प्रभाव डालेगी। तो इन्होंने करप्टिंग का मीनिंग ही पूछा है, तो ठीक है। तो इसका जो पहला उत्तर है the power they gain through education would take them away from their traditional role, जो उनके पारंपरिक रोल हैं जो काम करती हैं घर का, है ना, बच्चों का ध्यान रखना, जो महिलाएँ शुरू से करती आ रही हैं, उन्होंने, उनको लगता था कि अगर महिलाएँ अगर ये काम करेंगी, अगर पढ़ाई लिखाई करेंगी तो वो उन कामों को, उन कामों से दूर हट जाएंगी जिससे वो करेंगे नहीं, ठीक है। तो इसका जो ये उत्तर है ये हो जाएगा सही।
ठीक है, और बाकी का ऑप्शन वो दे वुड बिकम इम्पेयर, ये गलत हो जाएगा। Womens are more corrupt than man, इस बात की भी बात नहीं की इन्होंने। दे ब्रिंग मोर मनी, वो बहुत सारे पैसे लाएंगी। इसका सही उत्तर होगा वह शिक्षा के माध्यम से उन्हें जो शक्ति मिलती है वो उन, उनकी पारंपरिक भूमिकाओं से दूर ले जाएगी। चलिए चलते हैं question number 39, which of the following was not a problem faced by India soon after independence. इसमें से ऐसी कौन सी बात है, कौन सी ऐसी समस्या है जो नहीं, नॉट का भी ध्यान रखना है, इंडिया ने, भारत ने आज़ादी के समय उसका फेस नहीं किया था, समस्या सामना नहीं किया था। कौन सी ऐसी समस्या थी? इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये बात तो सही है कि हाँ इकोनॉमिक डेवलपमेंट भारत के सामने ये समस्या थी। रिफ्यूजीज फ्रॉम पाकिस्तान, पाकिस्तान से आए शरणार्थी, हाँ ये भी एक समस्या थी। Wealth and debts to be equally distributed among India, Pakistan and Great Britain, जो, जो भी था धन और ऋण जो भी भारत था उसको सभी में एक समान रूप में वितरित किया जाए इन तीनों देशों में, तो ये बात नहीं थी, ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं था। ठीक है, इसका जो सही उत्तर होगा option number C, persuading the princely state to join the Indian Union. हाँ ये भी समस्या थी, जितनी भी प्रिंसली स्टेट्स थी, छोटी छोटी रियासतों रियासतें थी ना, छोटे छोटे राज्य थे, इनको जोड़ने का काम, इनको पूरा देश बनाने का काम, ये भी एक समस्या थी भारत के लोगों को। फिर सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने फिर उन्होंने, सरदार पटेल ने फिर वो किया था, सारे रियासतों को जोड़ने का, उन्होंने सारी बहुत ही बड़ा काम किया था। Forty, question number 40, throughout the nineteenth century most educated women were taught at home by liberal fathers and husband instead of sending them to schools. Which of the following statement is not correct? Reason to be above trend. इसमें से इन्होंने कहा है कि 19वीं शताब्दी में अधिकांश शिक्षित महिलाओं को स्कूलों में भेजने के बजाय उदार पिता और पति द्वारा ही घर पे ही पढ़ाया जाता था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहली ऑप्शन देखते हैं, लड़कियों को स्कूल पहुंचने के लिए सार्वजनिक स्थानों से होकर कुछ जाना पड़ता था, उनकी एक सुरक्षा की चिंता का विषय था। उन्हें डर था कि स्कूल जाने से लड़कियों को अपने घरेलू कर्तव्यों को करने से रोका जा, जा रहा है। लोगों को डर था कि स्कूल में लड़कियों को घर से निकाल देंगे। पुरुषों ने घर पर लड़कियों को पढ़ाकर बहुत खुशी पाई। तो उसका देखते हैं सही उत्तर कौन सा होगा। इसका जो सही उत्तर था वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्योंकि वो स्कूलों में भेजते ही क्यों, अगर उनको लगता है कि यहाँ अगर पब्लिक प्लेस में भेजने से अगर उनकी बच्चियाँ घर के काम भूल जाएंगी तो वो पढ़ने घर पे क्यों शिक्षा देते, ऐसी कोई बात नहीं थी। तो इसका जो सही उत्तर होगा option number A is the right answer.
कौन सा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए चलते हैं question number next. Which of the following is not a mineral. इन्होंने कहा है मिनरल, इसमें से कौन सा मिनरल नहीं है? Gold and silver, gold and silver mineral है, ये तो हमें पता है। माइका अभ्रक होता है ना, जो हमारी तारों में या मोटर्स में होती है ना, हमारी मोटर्स जो जिससे पानी निकालते हैं उसमें यूज़ होता है। Graphite is a pencil, graphite जो हमारी पेंसिल में यूज़ होता है वो भी एक मिनरल है। पर ये जो सॉल्ट है, नमक है, ये क्या है जो हमारे खाना बनाने के लिए यूज़ होता है, ये मिनरल नहीं होता। तो ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा सॉल्ट। नमक खाना पकाने के लिए उपयोग किया जाता है, ये मिनरल नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है option number D. Why is mining called a primary activity? Mining primary activity क्यों कहा जाता है? कल भी मैंने समझाया था प्राइमरी एक्टिविटी क्या होती है और माइनिंग क्यों नहीं होती। चलिए फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। It bring a lot of money to government, ये बहुत सारा सरकार के पास पैसा लाती है, ऐसा नहीं है, इसका पैसे से कोई लेना देना नहीं है। It is the biggest employer of the workers, ये बहुत ज़्यादा काम देती है लोगों को। It involve production from the natural resources of the earth, ये प्रोडक्शन इसमें पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों से उत्पादन शामिल है। It is one of the earliest form of human activities, ये गलत है। ठीक है, प्राइमरी एक्टिविटी क्यों है? क्योंकि ये पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों से उत्पादन में शामिल है, क्योंकि हम इसको धरती से निकालते हैं, है ना, सीधा धरती से निकालते हैं। प्राइमरी एक्टिविटी कल मैंने बताया था कि हम जो सीधी धरती से निकालते हैं, जो कच्चा माल होता है वो क्या होता है? वो होता है प्राइमरी एक्टिविटी। जैसे कि हमने फसलें उगा दी, जो हमने पहले पढ़ा था अभी विटीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, है ना, एग्रीकल्चर, ये सारी क्या थी? ये सारी थी हमारी प्राइमरी एक्टिविटीज़ थी, क्योंकि हम इसका उत्पादन सीधे धरती से कर रहे हैं। ठीक है, इसको बाद में अगर हम जैसे आ, हम जो कणक होती है या चावल होते हैं या फिर हमारा आयरन ओर है, खन खनिज पदार्थ हैं, इनको फैक्ट्रीज में ले जाकर मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो फिर वो क्या बन गया? सेकेंडरीज एक्टिविटीज़ में आ गया। ठीक है, और टर्शरी एक्टिविटीज़ कौन सी होती हैं? जिसमें हम सर्विसेज, फाइनेंस या ट्रांसपोर्ट प्रदान करते हैं, वो सारी कौन सी होती हैं? टर्शरी एक्टिविटीज़, तृतीय क्षेत्र। चलिए चलते हैं question number 43, which of the following is not an advantage of high tides. इसमें से हाई टाइड जो होती है ना, उच्च ज्वार भाटा का लाभ नहीं है। उच्च ज्वार कल बताया था ना, अभी बताया था कि जब समुद्र का समुद्र का महासागरों का जब स्तर ऊपर बढ़ जाता है, है ना, वो उससे क्या लाभ नहीं होगा, इन्होंने नहीं की बात की है। ठीक है, उसका सही उत्तर देखते हैं। They help the local economy by drawing tourist, navigation is easier, they help in fishing, electricity could be generated from them. अगर समुद्र तल का, अगर उसका वाटर का जो स्तर है, पानी का स्तर है वो बढ़ेगा तो उससे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, ये सही बात है। हेल्प इन फिशिंग, वहाँ पर फिशिंग भी हो जाएगी अच्छी तरह से। नेविगेशन इज़ ईजियर, वह नेविगेशन आसान हो जाएगा वहाँ पर। ठीक है, और they help in local economy by drawing tourist, वहाँ पर और ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे, अर्थव्यवस्था को मदद मिलेगी। ये बात गलत है, ऐसा पर्यटकों को आकर्षित इससे करने का कोई लेना देना नहीं है टाइड से, ठीक है। तो उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं कि आपको कौन सा क्वेश्चन समझ नहीं आया, नेक्स्ट दिन वो क्लास में फिर से डिस्कस कर लिया जाएगा। ये आज हम अब हम अपना सेशन ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.